अरे समस्या तो है कि हमको तो लगता है कि नवादा में कोई नेता नहीं है। RJD का मतलब होता है जो तेजस्वी जी के द्वारा जो आह्वान किया गया RJD, जो लालू जी का RJD है वो होता है, और किसी का RJD क्या रहेगा।
बीच अभी उदय जी हैं, सरवन जी और गौतम कपूर जी हैं। आपको वोटिंग है, पूरी तरह से गर्मी जिला में तेज हो चुका है। हम पहले इनसे जानेंगे कि RJD का मतलब क्या जिला में और RJD मतलब क्या समझे लोग, चूँकि लोग बहुत कंफ्यूज है। दो खेमा समझता है, एक राजवल्लभ परिवार, एक आप लोग हुए। तो असली RJD और नकली RJD का जो गांव देहात में लोग है इसका चर्चा करते हैं। तो RJD मतलब क्या है पहले वो बताएंगे आप।
RJD का मतलब होता है जो तेजस्वी जी के द्वारा जो आह्वान किया गया RJD, जो लालू जी का RJD है वो होता है, और किसी का RJD क्या रहेगा।
तो यहाँ RJD का अध्यक्ष कौन है?
RJD के अध्यक्ष यहाँ हम हैं।
ठीक है, आप लोग क्या अठारह तारीख को जो वोटिंग है उसमें आप लोग का क्या मतलब भूमिका है?
हम लोगों का भूमिका है कि हम लोगों का आदरणीय तेजस्वी जी का साफ संदेश आया है कि हमारे बहुत सारे वर्कर चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए किसी वर्कर के पक्ष में ना तो प्रचार प्रसार करना है ना तो घूमना है।
हम्म।
जो अच्छे विचारधारा के लोग हैं वो चुनाव जीत कर आएंगे, उनका हम लोग सम्मान करेंगे।
अच्छा, अ, तो और जिसे मैं आज कल प्रेस कॉन्फ्रेंस उधर राजवल्लभ परिवार जो भी हैं, विधायक एक रजौली के हुए, वो भी बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस आज या कल किए और वो अपना कैंडिडेट घोषित कर दिए, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
वो हमारे पार्टी के गाइडलाइन के विरुद्ध है।
अच्छा।
वो हमारे नवादा जिला राष्ट्रीय जनता दल के लिए उचित मैसेज नहीं है। बहुत सारे वर्कर लड़ रहे हैं, इससे तो हमारे कार्यकर्ता टूटेंगे ना, इसलिए हम उनका खंडन करते हैं।
हम्म।
हम लोग विरोध करते हैं कि जो भी उन्होंने किया है वैसा उनको नहीं करना चाहिए और किसी पार्टी विशेष के लिए उनको प्रचार प्रसार नहीं करना चाहिए, ऐसा RJD इजाज़त उनको नहीं देती है।
हम्म। नगर निगम के तहत जो समस्या है जिला में, क्या क्या लगता है समस्या जो दस बीस साल से नहीं हुआ है और जिसको होना चाहिए?
अरे समस्या तो है कि हमको तो लगता है कि नवादा में कोई नेता नहीं है। आप तो सबसे पहला ये समस्या देखिए कि मस्तानगंज तक से जो पुल बना है, जो जा करके वहाँ केंदुआ तक पुल बना है, और इसके बाद जैसे नवादा जिला क्रॉस करता है तो नालंदा जिला में सभी पुल ऊपर से बना हुआ है, ताकि नीचे में छोटे छोटे दुकानदार लोग भी अपना गरीब गुरबा लोग व्यवसाय करें।
हम्म। हम्म।
लेकिन यदि नवादा में नेता रहते तो इस ढंग का कोई प्रश्न उठाने वाले नेता नहीं है।
हम्म। तो मतलब लगता है कि नेता भी हूँ नहीं जिला।
देखिए, चूँकि स्वाभाविक है, जिलाध्यक्ष जी ने भी जो बात बोले वो सत्य है और आपको नहीं लगता है कि नेता विहीन जिला है?
हाँ हाँ, जरा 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 हमारा पानी पड़ जाने पर पूरी तरह से जिला किचकिच हो जाता है। एक बेहतर शौचालय भी नहीं है, साफ सफाई भी उस तरह से नहीं है। तो क्या लगता है एक कोई बेहतर कैंडिडेट है इस बार जो इस चीज़ को दूर करेगा?
देखिए, वो तो जनता देखेगी और हम लोगों ने अभी अपील भी किया है कि जो अच्छे व्यक्ति विचारधारा के लोग हों, जो विकास करने योग्य हैं, आप सब उन्हीं का समर्थन करें।
हाँ।
और हमारी पार्टी किसी के पक्ष में कोई प्रचार करने के लिए नहीं उतरी है और ना ही उतरेगी। चूँकि नेता का डायरेक्ट निर्देश है कि सभी लोग अपने चुनाव लड़ रहे हैं, किसी के पक्ष में चुनाव प्रचार नहीं करना है। अगर कोई घोषणा किसी को किए हैं तो बिल्कुल अनाधिकृत तरह से किए हैं और नेता को बदनाम करने की एक साजिश है जिसकी हम लोग खंडन करते हैं।
तो जैसे मैं वो सब जो किए हैं आज या कल किए हैं आगे करेंगे कल, तो ऊपर से उन लोगों को कुछ मतलब नहीं आता है मापदंड कि भाई आप लोग को भी ऐसे रहना है।
बिल्कुल मापदंड आया है, जिसका प्रति हमने सारे मीडिया वाले लोगों को भी दे दिया है। और मैं आपको भी देखिए इस चैनल के माध्यम से मैंने ये देखिए मापदंड है, ये हमारा गाइडलाइन पार्टी का है कि किसी पा-, पार्टी के प्रत्याशी के पक्ष में प्रचार नहीं करना है और जैसा होगा हम लोग पार्टी को शिकायत कर दिया है, पार्टी उचित कार्रवाई करेगी। हम तो अभी भी कहते हैं कि वैसे लोगों को वापस हो जाना चाहिए और पार्टी के छवि को बदनाम नहीं करना चाहिए।
तो ये थे उदय जी, सरवन जी और इधर हैं गौतम कपूर जी, पूरी तरह से सफाई दिए। अ, क्या लगता है सर, मतलब कि क्या बेहतर कैंडिडेट मिलेगा जिला को?
ये नवादा जिला की जनता बहुत जागरूक जनता है और निश्चित तौर पर पूरे जनता को यह संदेश है कि यह दलीय आधार पर चुनाव नहीं है और बढ़िया से बढ़िया प्रत्याशी की खोज होनी चाहिए। बहुत सारे जिला में ऐसा कार्यक्रम आया जिसको स्थानीय जो पॉलिटिकल वर्कर है वो काम किया है, उसका सब जनता के पास लेखा जोखा है और वो निश्चित रूप से अपने बीच से एक अच्छा उम्मीदवार को चुनाव जिता करके नगर परिषद का जिम्मेवारी को सौंपेगी।
एक क्वेश्चन और लेना चाहेंगे, 2024 का, 2024 का क्या तैयारी है आप लोग का?
2024 में हम लोग महागठबंधन का जो उम्मीदवार रहेगा उसको मजबूती से जिता करके भेजेंगे।
मतलब ऊपर से जो ऑर्डर आएगा आप लोग का, है ना?
हम्म, बिल्कुल, हम लोग पार्टी के गाइडलाइन के अनुरूप चलने वाले सिपाही राष्ट्रीय जनता दल के हैं।
हम्म, हम्म,
आदरणीय श्रवण कुशवाहा जी देख रेख यहाँ कर रहे हैं और जो पार्टी का दिशा निर्देश होगा उस दिशा निर्देश के अनुसार हम लोग काम करेंगे।
हम्म, हम्म।
हमारी पार्टी ए टू जेड की परिकल्पना जो की है नवादा में, इनके देख रेख में फुलफिल होता दिख रहा है। और हम लोग बार बार सभी लोगों से कहते हैं कि हम लोग विकास करने वाले लोगों के साथ रहें, दशा दिशा देने वाले लोगों के साथ रहें। और तेजस्वी जी अभी के डेट में जो गठबंधन बनाए हैं नीतीश जी के साथ, ये पूरा बिहार के आइकॉन है। बिहार में ऐसे गठबंधन की ज़रूरत पहले से थी। अगर पहले से ऐसी गठबंधन रहती तो हमारा विकास और बिहार और मजबूत होता।
तो तमाम बिंदु पर बात किए सरवन जी, उदय जी और गौतम कपूर जी। आपका क्या नाम हुआ सर? हाँ, रामचंद्र यादव। तो ये पाँच छः आदमी हैं जो ऊपर से जो आदेश होता है उनका पालन करते हैं। लेकिन अब कल परसों जो कॉन्फ्रेंस हुआ उस पर भी बोले कि हम लोग शिकायत किए हैं, उनको अपना अथी दिया जाएगा। बाकी आप देखते हैं magahi awazz में सन्नू, धन्यवाद।